आपकी हिम्मत कैसे हुई मेरी बेटी से हिसाब लेने की? वो अच्छा, हाँ प्लीज, बैठे ना, बैठ की बात कर लीजे मुझे अब आपसे कोई बात नहीं करनी उतना काफी है जितना आप महाम को सुना चुकी आइम सॉरी आप हमारे घर में खड़ोकर इस तरह हमारी इंसल्ट नहीं कर सकती हैं ओ, तो आप जैसे लोगों की भी इंसल्ट होती है जो दूसरों की इंसल्ट करके बहुत फखर महसूस करते हैं कि तुम और तुम्हारी माँ ही थे ना जिन्हों ने दूसरे की बेटी की बहरात वापस लाके उसके बाप को मौत की नीन सुला दिया था और हमारे सामने कितना शरीफ बन रहे थे और हमने भी यखीन कर लिया आपकी बातों पर वो तो अच्छा हुआ कि वक्त से पहले आप लोगों की असलिया सामने आ गई वैसे बारात वापस लाके आपने उस लड़की पर बहुत अहसान किया उसकी जिन्देगी बरबाद होने से बचा ली जो आप जैसे कमजर्फों के खांदान में नहीं आई अब सुकून से अपनी जिन्देगी कहीं गुजार रही होगी वैसे अब समझ आया उस लड़की ने ठाक क्यूं मांगा था आप लोगों की फित्रत जो उसके सामने आवी होगी पैसे भी एक बात तो बहुत अची है जो माहम ने तुम्हारी मा के क्रेडिट कार्ड शॉपिक कर दी इस बहाने आप लोगों की आला जर्फी तो सामने आई आपको कोई हक नहीं बनता हमारे पर्सनल मैटर में इंटर फियर करें एक्सक्यूस मी तुम्हारी मा को हक था मेरी इंसल्ट करने का वो तो अल्ला का शुक्र है कि तुम लोगों की असलियत वक्स से पहले मेरे सामने आगई अब मुझे तुम से और इस घर से कोई रिष्टा नहीं रखना तलाग के पेपर्स तुम्हें मिल जाएंगे और वो सारा समान भी जिसके लिए तुम्हारी मा मरी जा रही है आप लोग जा सकते हैं ये ये थे आपके शरीफ लोग झाल